हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं तानला प्लेटफॉर्म इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। कंसोलिडेटेड रिजल्ट इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाला है। सारी अमाउंट वो रिजल्ट्स में लैक्स के अंदर बताई गई है, ठीक है। कंपनी के रिजल्ट्स को क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें, revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम 83,831.6 लाख रुपीज़ का देखने को मिलता है क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर। और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले देखने जाओगे तो कंपनी की इनकम है वो कम होती हुई नजर आ जाती है। बाकी यार इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो cost of service and employee की कॉस्ट, वो सारी जगह पर कंपनी के अलग अलग एक्सपेंसेस है। टोटल एक्सपेंस की बात करें तो sixty eight thousand two hundred forty five point forty six lakh rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस है। जिस प्रकार से कंपनी के इनकम कम हुई है ना, वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी कम होते हुए नजर आ रहा है। बाकी अभी भी कंपनी के एक्सपेंस ओवरऑल देखने जाओगे तो इन कंपैरिजन बहुत ही ज़्यादा देखने को मिल रहा है, ठीक है। बाकी यार इस कंपनी के नेट प्रॉफिट आप लोग देखोगे तो टैक्स एंड एक्सपेंस आइटम काटने के बाद कंपनी ने twenty sorry twelve thousand twenty seven point ninety two lakh rupees का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर बढ़ा है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कम होता हुआ नजर आ जाता है। ओवरऑल इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर आप लोग देखने जाओ ईपीएस तो eight point eight eight rupees पर ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर बढ़े है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कम होते हुए नजर आ जाता है, ठीक है। तो ये था यहाँ पर इस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट। मेरे हिसाब से देखो तानला प्लेटफॉर्म इस कंपनी का जो रिजल्ट है वो आप लोग बोल सकते हो एक डिसेंट रिजल्ट है, ना बहुत अच्छा ना बहुत बुरा, इस प्रकार का रिजल्ट है। बाकी यार इस कंपनी ने यहाँ पर से कुछ बायबैक का अनाउंसमेंट आज से कुछ टाइम पहले किया था, उसका भी यहाँ पर से कंपनी ने सारा फैसला कर दिया है। कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया है। कंपनी यहाँ पर से इस क्वार्टर के अंदर चार रुपये पर शेयर का डिविडेंड देने जा रही है, जिसकी एनुअल मतलब जिसकी यहाँ पर record date and ex date यहाँ पर आने वाले एनुअल जनरल मीटिंग के अंदर कंपनी बता देगी। बाकी यार इस कंपनी ने चार रुपये पर शेयर का डिविडेंड अनाउंसमेंट किया है और रिजल्ट यहाँ पर एक डिसेंट रिजल्ट देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो ये था यहाँ पर Tanla Tanla Platform इस कंपनी को लेकर मेरा ओपिनियन। देखो मेरा ओपिनियन सिंपल है कि भाई इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड हो, होल्ड रख सकते हो। जो ज़्यादा लॉस हो रहा है, बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है, और जो आप लोग प्रॉफिट में हो तो प्रॉफिट को बुक करने में कोई दिक्कत नहीं है, प्रॉफिट को बुक करके चल सकते हो। ये कंपनी यहाँ पर से देखो लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पर कंपनी अच्छी है, पर बहुत ही ज़्यादा रिस्की है और छोटी कंपनी है, तो ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। रिस्क आप लोग लेना चाहते हो तो होल्ड एंड कंटिन्यू करके चलना, बाकी प्रॉफिट में हो तो प्रॉफिट को बुक करके चल सकते हो, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय ऑफ गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.